देश का सबसे स्वच्छ शहर indore अब 2 अक्टूबर से पहला सिंगल यूज प्लास्टिक फ्री शहर बनने जा रहा है। इसे लेकर indore नगर निगम ने व्यापक तैयारियां की है। लिहाजा गांधी जयंती को प्लास्टिक के उत्पाद बनाने वाली कंपनियां अपने प्रोडक्शन एवं बिक्री को पूरी तरह से बंद कर देगी। इसके बाद किसी के भी पास सिंगल यूज प्लास्टिक पाए जाने पर संबंधित कंपनी, व्यक्ति अथवा उसके परिवहन एवं प्रोडक्शन करने वाले को भारी जुर्माना चुकाना होगा।
दरअसल बीते साल जुलाई 2022 से ही indore में सिंगल यूज प्लास्टिक पर प्रतिबंध है, जिसके तहत इस तरह के उत्पाद बनने अथवा उपयोग किए जाने पर सतत कार्रवाई जारी है। हाल ही में केंद्रीय प्रदूषण निवारण मंडल के निर्देश पर देश भर में सिंगल यूज प्लास्टिक से तैयार होने वाले सत्रह उत्पादों को भी लिस्टेड किए जाने के बाद प्रतिबंधित किया गया है। इस बीच indore में आगामी गांधी जयंती तक पूरी तरह से single use plastic free city बन सके, इसके लिए नगर निगम प्रशासन एवं इस उत्पाद को बनाने वाले प्रतिष्ठान एवं प्रोडक्शन अथवा परिवहन करने वाले व्यापारियों से चर्चा की जा चुकी है। कई दौर की बैठक के बाद सभी ने सिंगल यूज प्लास्टिक का निर्माण अथवा उससे संबंधित कामकाज को बंद करने की सहमति दी है। हालाँकि इसके बावजूद सिंगल यूज प्लास्टिक का एकमात्र सेगमेंट जो कागज के कप के बतौर अभी भी प्रचलन में है, उसे बंद किए जाने की तैयारी है। हालाँकि इसे बनाने वाली कंपनी उन्हें डिस्पोजल कप को पूरी तरीके से बंद करने के लिए निगम प्रशासन से कुछ समय भी मांग रही है। हालाँकि नगर निगम ने आगामी 2 अक्टूबर तक हर स्तर का सिंगल यूज प्लास्टिक प्रतिबंधित करने का निर्णय लिया है। ऐसे में पहले से निर्धारित सत्रह उत्पादों के साथ indore में हर तरह का सिंगल यूज प्लास्टिक अब उपयोग नहीं किया जा सकेगा। नगर निगम आयुक्त प्रतिभा पाल के मुताबिक जो भी स्थान, व्यक्ति अथवा परिवहनकर्ता सिंगल यूज प्लास्टिक का कामकाज करता पाया गया तो उसके खिलाफ भारी जुर्माना लगाया जाएगा। उन्होंने बताया कि देश के सबसे स्वच्छ शहर ने गांधी जयंती के अवसर पर शहर को single use plastic free city बनाने का फैसला किया है, जिसे लेकर तमाम तैयारियाँ हो गई है एवं शहर की जनता इसे लेकर खासी उत्साहित भी है। जानकारी के लिए बता दें कि प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड की गाइडलाइन के मुताबिक सिंगल यूज प्लास्टिक के उत्पाद यानी प्लास्टिक के कप, प्लेट, ग्लास, चम्मच, कांटा, straw, shopping bag, grocery bag, बड़ी पॉलीथिन समेत गुटखा तंबाकू के पाउच, प्लास्टिक के झंडे, पीवीसी बैनर जो 10 माइक्रॉन से भी पतले हैं समेत 17 तरह के उत्पाद प्रतिबंधित हैं, जिनका उपयोग indore में लगभग पूरी तरह से बंद हो चुका है।
सिंगल यूज़ प्लास्टिक को लेकर चूँकि अपने यहाँ 2022 जुलाई से ये प्रतिबंधित हो गई हैं तो सिंगल यूज़ प्लास्टिक के ऐसे सत्रह आइटम्स हैं जिनको लिस्टेड किया गया है, वो सभी के संज्ञान में लाया गया है। पीसीबी उसमें लगातार काम कर रहा है। हम लोगों ने जो मल्टीपल स्टेक होल्डर्स हैं, चाहे वो यूज़र्स हों, डीलर्स हों, मैन्युफैक्चरर्स हों, जो प्रोडक्शन कर रहे हैं वो लोग हों, सभी के साथ मीटिंग्स की हैं। सभी को ये बताया है कि उनको क्या करना है, क्या नहीं करना है। लगातार इसमें मीटिंग्स होकर सभी की सहमति बन गई, सभी में डेट्स तय हो गई। बस एक जो कागज़ के ऊपर पतली प्लास्टिक कोटिंग से जो गिलास बनाते हैं या प्लेट्स बनाते हैं, उन लोगों की एक बैठक हुई है, उन्होंने थोड़ा समय मांगा है।
indore नगर निगम ने ये तैयारी की, सेकेंड अक्टूबर के दिन हम लोग देश का पहला plastic single use plastic free city बने, इसके लिए हम लोग प्रयास कर रहे हैं। और ये जो एक सेगमेंट बचा हुआ है कागज़ पे पन्नी की कोटिंग वाला, ये भी जल्दी ही इनको बंद करके और अगर इसके बाद भी कोई सिंगल यूज़ प्लास्टिक का इस्तेमाल करेगा, ट्रांसपोर्ट करेगा, उसको स्टोर करेगा, तो उस पर हम लोग कड़ी चालानी कार्रवाई करेंगे।